नमसकार फ्रेंट्स मैं डॉक्टर समिशान संकर एक बार फिर नए वीडियो के साथ आया हूँ फ्रेंट्स आज मैं गठिया और बाता के बारे में बात करूंगा गठिया और बाता का में PART 1, PART 2 वीडियो बना चुका हूँ उसमें मैं बहुत सारी important medicine के बारे में जानकारी दे चुका हूँ friends और जो कुछ important medicine आज है friends उसके बारे में जानकारी मैं देऊंगा ये तीसरे पार्ट में friends तो अगर वो दोनों पार्ट आप नहीं देखे हैं तो उसका link मैं description में दे दूँगा आप उसे link के थुरू जाएए और उस video को जरूर देखिए friends उसको आप देखिएगा तो नए इस video को आप अच्छी तरीका से समझ पाईएगा friends और आप यूज करके अपने disease को या आपने किसी चाहने वाले के disease को हटा सकते हैं friends और उसे ठीक हो सकते हैं तो चलिए friends गठिया वाता अगर किसी तरह का कोई problem है तो आप अर्टिका यूरिनेस यूज कीजिए अर्टिका यूरिनेस क्यूक यूज कीजिए यह बहुत ही important medicine है friends इसको Mr. अर्टिका भी बोला जाता है इतना important medicine है कि गठिया वाता के लिए बहुत ही मसहूर medicine है इसमें जो होता है friends गठिया वाता में यह जरूरी ज्यादा तर देखा गया है मामला की हमारे जो गठिया जहां पर होता है जोडों में वहाँ पर uric acid के छोटे-छोटे crystals जमा हो जाते हैं जिसके कारण की crystals के कारण वहाँ पर चलने फिरने में दर्द होता है और उस दर्द के कारण गठिया और वाता हो जाता है यहां तक की पत्री हो जाता है तो अगर अटिका यूरिनेस क्यों को आप 10-15 बुंद दीन में तीन बार आप हाफ कप गरम पानी में सुसम गरम पानी के साथ लेते हैं सुबा में लीजिए खाली पेट हाफ कप पानी लीजिए उसमें 10-15 बुंद आप उसको टपकाईए ड्रॉपर से उसके बाद आप उसको लीजिए फिर दोपहर में आप 10-15 बुंद ड्रॉपर से उसको डालिए हाफ कप पानी में सुसम गरम पानी में उसको लीजिए फिर अगर इसको कुछ दिनों तक लेते हैं तो जो यूरीकेसिड होती है हमारे पिसाब के थूरू बाहर निकल जाती है और जो पत्री होती है वो भी पत्री टूट कर निकल जाती है लीडम 30 को भी आप यूज कर सकते हैं फ्रैंट्स जब दर्द नीचे से उपर चड़त रहा हो नीचे से दर्द पेसेंट कहता है कि दर्द नीचे से चलता है स्टार्ट होता है दर्द होना और उपर धीर धीरे फैल जाता है पेसेंट टब में ठंडा पानी है उसमें पैर रहकर रहना चाहता है उसे आराम उसको मिलता है इस इस्टी में आप लीडम 30 का यूज किजिए इसका जो विलच्छन जो सिंटम है यही है कि ठंड़क से उसे आराम आता है और दर्द नीचे से उपर की तरफ चलता है तो लीडम 30 को आप यूज कीजिए लीडम 30 को दिन में तीन बार आप यूज कर सकते हैं सुबा में दुपार में और रात में अगर ज्यादा दर्द नहीं है तो आप सुबा में और रात में दो बार यूज कीजिए यह बहुत ही अच्छा वर करती है और आप यूज करने के बाद हाफ आधा घंटा बाद जैसे दोपहर में एक खाना खाने के आधा घंटा बाद पहले ले लें दवा डिरेक्ट टंग पर आप दो बुंद या तीन बुंद ले सकते हैं या डिरेक्ट आधा घंटा बाद लें रात में भी आप ऐसे कर सकते हैं, खाना खाने के पहले ले लें या बाद में ले लें यानि घर में जब खाना बन रहा हो तो आप उसी समय दवा को यूज कर लें और खाना बनने में अगर कुछ देर हो उसके बाद आप खाना खाएं तो फ्रेंट्स लीडम 30 को आप यूज करें इसे भी कुछ दिनों तक ही यूज करें ये गठिया बाता का बहुत ही अच्छा मेडिसीन है होम योपैत का जब दर्द नीचे से उपर की तरफ चलता हो और ठंड़क से आराम मिलता हो चलिए फ्रेंट्स एक मेडिसीन के वारे में और बात करूँगा और उसका नाम है फ्रेंट्स फॉर्मिक एसिट 6-1 याप यूज कर सकते हैं यह जोडों के दर्द के लिए बहुत ही अच्छा मेडिसीन है इसको यूज करने से पहले जोडों के जो सूजन होता है और सूजन में जो करापन वहां पर होता है वो धीरे-धीरे करके जाता है और उसके बाद धीरे-धीरे दर्द भी चला जाता है इसको एक से छो महिने में बहुत सारा दर्द और सूजन धीरे-धीरे जो होता है वो धीरे-धीरे चला जाता है और जोडों का दर्द होता है औ बहुत ही अच्छा फर्क करेगी जोडों के दर्द में तो हमने गठिया वाता के संपुन मेडिसीन जितना अच्छा मेडिसीन है उसके बारे में चर्चा कर लिया फ्रैंट्स तीनों पार्ट में आप तीनों पार्ट को देखिए, समझिए और उसके सिम्टम को देखिए और कुछ भी मेडिसीन यूज करने से पहले किसी अच्छे डॉक्टर से मिलिए और उनसे सलाह लीजिए मेडिसीन पर और चुके मेडिसीन की जानकारिया को पहले से रहेगी इसलिए आप उसको अच्छी तरीका से यूज कर सकते हैं अगर आपको ये प्रॉब्लम नहीं है तो किनी जानने पहचानने वाले को प्रॉब्लम है तो उन्हें आप सेयर करके ये वीडियो भेजिए और तकि वो देख सकें और तीनों पार्ट देखने के बाद वो लाव ले संके फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए लाइक जरूर कीजिए सेयर जरूर करते रहिए और बेल आइकन को जरूर दवाईए ताकि मेरे सभी वो वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सकें क्योंकि मैं इसी तरीका का मेडिसीन होमिय कारी देता रहता हूं तो फ्रेंट्स आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये होंगे तो हमें आसा है कि आप अब तक सब्सक्राइब कर लिए मेरे कहने के बाद आप जरूर कर लिए होंगे तो चलिए फ्र फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार थैंक यू जैहिंद